हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे yamaha की सबसे फेमस और retro bike Yamaha RX 100 के बारे में, जो कि काफ़ी जल्दी फिर से इंडिया में लॉन्च हो सकती है। और कब तक ये बाइक इंडिया में आएगी, कितना प्राइस होगा इसका, ये सारी डिटेल आपको आज इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, पहले वाली RX 100 की बात करें तो उस टाइम के हिसाब से RX 100 की जो लुक्स और डिज़ाइन था वो काफ़ी अट्रैक्टिव था और इसमें 98.2 सीसी का टू स्ट्रोक का इंजन मिलता था, जिसमें 11.2 एचपी की पावर मिलती थी और 10.45 एनएम का टॉर्क मिलता था, जो कि उस टाइम के हिसाब से काफ़ी अच्छी पावर मानी जाती थी। साथ ही फोर स्पीड गियरबॉक्स इस बाइक में मिलता था और इसके फ्रंट में कन्वेंशनल टाइप के फ्रंट फोर्क, साथ ही रियर में ट्विन शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलते थे और सेफ्टी के लिए फ्रंट और रियर दोनों में ही काफ़ी बेस्ट क्वालिटी के ड्रम ब्रेक्स मिलते थे। लेकिन RX 100 के नेक्स्ट जनरेशन मॉडल की बात करें तो अब ये बाइक RX 125 या फिर RX 155 सीसी में लॉन्च होगी, क्योंकि फिलहाल yamaha के पास 100 सीसी का इंजन अभी नहीं है। लेकिन इसकी जो लुक्स और डिज़ाइन है ये काफ़ी हद तक पहली वाली RX 100 से इंस्पायर्ड होगा। इसमें राउंड शेप की एलईडी हेडलाइट मिलेगी, राउंड शेप की एलईडी डीआरएल्स मिलेंगे, राउंड शेप की एलईडी टेल लाइट मिलेगी और राउंड शेप के ही इंडिकेटर्स इसमें मिलेंगे। साथ ही दोस्तों जो इसका मीटर कंसोल है ये भी राउंड शेप में ही मिलेगा। और बात करें सेफ्टी की तो न्यू RX 100 में फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलेगा, साथ ही सिंगल चैनल एबीएस भी इस बाइक में मिलने वाला है। तो दोस्तों इस बाइक की लुक्स और डिज़ाइन की बात हो गई है, अब बात कर लेते हैं इसके launch date की। तो अभी तक कोई भी कंफर्म launch date इसके बारे में नहीं आई है, लेकिन हो सकता है 2024 में ये बाइक इंडिया में लॉन्च हो जाए। दोस्तों अगर प्राइस की बात करें तो इसका एक्स शोरूम प्राइस एक लाख बीस हजार रुपये से स्टार्ट हो सकता है। तो ये थी सारी डिटेल्स Yamaha RX 100 के नेक्स्ट जनरेशन मॉडल के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और bell icon भी प्रेस कर देना ताकि आपको बाइक्स के न्यू अपडेट्स मिलते रहें। और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.